हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं वेदांत, तो welcome है आपका technovedant चैनल में। काफ़ी टाइम से मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि भाई कोई ऐसे एप्लीकेशन बताओ, कोई ऐसा सॉफ्टवेयर बताओ जिससे हम अपने बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं या फिर उसको बिल्कुल चेंज कर सकते हैं, जैसे कि DSLR में होता है या फिर green screen में होता है। DSLR हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता और जितने भी नए यूट्यूबर्स हैं वो मोस्टली अपने मोबाइल से शूट करते हैं और टेंशन उनको ये रहती है कि उनका जो बैकग्राउंड है वो अच्छा नहीं होता। तो आज उसी का सॉल्यूशन मैं बताऊंगा। सबसे पहले आपको अपना बैकग्राउंड कैसे चेंज करना है वो बताऊंगा, उसके बाद आप उसे ब्लर कैसे करेंगे। तो इसलिए आपको ना तो DSLR की ज़रूरत है, ना ही आपको green screen की ज़रूरत है। आप बिना green screen और DSLR के अपने बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं, remove कर सकते हैं और उसको आप ब्लर कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन मैकबुक पे नहीं चलेगी। अगर आप मैकबुक यूज़र है तो थोड़ा आपको निराशा हो सकती है, वो एप्लीकेशन सिर्फ विंडोज़ PC या फिर लैपटॉप पे चलेगी। तो अब मैं आपको अपने लैपटॉप पे लेके चलता हूँ और फिर बताता हूँ कि आपने कैसे बैकग्राउंड को डिलीट करना है। पर उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरे न्यू वीडियोस की अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। पावर डायरेक्टर आपके सिस्टम में इंस्टॉल होना चाहिए। इस समय मैं पावर डायरेक्टर 16 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आपको अपने बैकग्राउंड को और आपका जो वीडियो है उसको यहाँ पे इंपोर्ट करना है। यहाँ से आप फाइल में क्लिक करेंगे और उसके बाद लिखा हुआ है इंपोर्ट और उसके बाद मीडिया फाइल्स के ऊपर आपने क्लिक करना है और जो भी आपका बैकग्राउंड है और आपका वीडियो यहाँ से आप उसको सिलेक्ट करेंगे। अभी मैं यहाँ पे इसी का बाय डिफ़ॉल्ट बैकग्राउंड ले लेता हूँ। जो आपका बैकग्राउंड है उसे ड्रैग करके आपने सबसे ऊपर वाली टाइमलाइन पे लाना है और जो आपका वीडियो है उसे ड्रैग करके आपने उसके नीचे वाली टाइमलाइन के ऊपर लेके आना है। वीडियो के ऊपर आपने राइट क्लिक करना है और यहाँ लिखा है एडिट वीडियो इमेज, इसके ऊपर जाएंगे और इसके बाद एडिट इन कलर डायरेक्टर, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ से आपका वीडियो कलर डायरेक्टर के अंदर इंसर्ट हो चुका है और आप ये जो ऑप्शन देख रहे हैं मोशन ट्रैकिंग की, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखेंगे फ्रेंड्स, ये एक सर्कल सा बना आ गया। आप इसके रेडियस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये जो साइज़ लिखा हुआ है, साइज़ को अगर आप कम करेंगे तो देखेंगे सर्कल का साइज़ भी कम हो रहा है। यहाँ तो आप इसको बढ़ा भी सकते हैं। अपने अकॉर्डिंगली इसको सेट करने के बाद आपने इसको अंदर की साइड रखना है, बाहर की साइड नहीं रखना। और माउस का जो लेफ्ट क्लिक है उसको आप प्रेस करके रखेंगे, उसके बाद इसको आप मूव करना स्टार्ट कर देंगे। अब देखेंगे मेरा अंदर वाला एरिया सिलेक्ट होने लग गया। सिलेक्ट होने के बाद आप देखेंगे कुछ एरिया जो है वो एक्स्ट्रा हो गया। एक्स्ट्रा जो एरिया है उसको remove करने के लिए इरेजर की ऑप्शन है और ठीक आप इरेजर के ब्रश को भी यहाँ से साइज़ इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। अब आपने यहाँ पे इसको ऐसे साइड में लेके जाना है और आपने इसको सेट करना है। जितना भी एक्स्ट्रा एरिया है वहाँ से आप इसको इरेज कर देंगे। ये करने के बाद फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्ट मोशन ट्रैकिंग। ये प्रोसेस थोड़ा स्लो है पर ये पूरे मोशन को ट्रैक करेगा। इसमें अगर आपका हैंड मूव कर रहा है, आपका हेड मूव कर रहा है, तो यहाँ से ये पूरा ट्रैक करने लग जाएगा। अब इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और उसके बाद आप ओके करेंगे। यहाँ से आप देखेंगे ये आउटलाइन आ चुकी है। अब ये पूरा मोशन मेरा ट्रैक करेगा।
इसके बाद आपने ओके पे क्लिक करना है। पर एक चीज़ का ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ये जो आपकी आउटलाइन है वो बिल्कुल ठीक जानी चाहिए। जैसे यहाँ पे अभी मिस हो गई है ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपने इस ऑप्शन में जाना है इन्वर्ट मास्क, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखेंगे आप में मेरा बैकग्राउंड सिलेक्ट हो चुका है और उसके बाद आप ये टोन की ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे टिक होना ज़रूरी है। अगर आपका टिक नहीं है तो आप इसे टिक करेंगे और उसके बाद ये जो एक्सपोजर आ रहा है इसको आपने बिल्कुल कम कर देना है। उसके नीचे ब्राइटनेस आ रही है, ब्राइटनेस को भी आपने कम कर देना है और कॉन्ट्रास्ट को आप बिल्कुल बढ़ा देंगे। आप देखेंगे बैकग्राउंड मेरा पूरा डार्क हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ से आपने पेज को नीचे करना है। कलर रिप्लेसमेंट की ऑप्शन आ रही है, इसमें आपने पेंसिल को सिलेक्ट करना है और जो आपका बैकग्राउंड है उसके ऊपर ले जाके आप इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ बॉक्स में मेरा बैकग्राउंड सिलेक्ट हो चुका है। उसके नीचे ऑप्शन आ रही है न्यू कलर, ये जो बॉक्स बना हुआ है इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ से आपने ग्रीन कलर को सिलेक्ट करना है और उसके बाद आप इसको ओके करेंगे। अब ये देखेंगे टॉलरेंस की ऑप्शन है, यहाँ से आपने इसको इंक्रीज करना है। आप देखेंगे मेरा पूरा ये ग्रीन कलर सिलेक्ट हो चुका है। यहाँ से ये सब कुछ करने के बाद फ्रेंड्स फिर से इसको यहाँ से आप ऊपर लेके जाएंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगी फेदर की। फेदर को आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अगर आपके आउटलाइन पे ये जो आप आउटलाइन देख रहे हैं यहाँ वाइट वाइट ज़्यादा आपको लग रहा है तो फेदर से आप इसको थोड़ा सेट कर सकते हैं। यहाँ से आप इसके वाइट बैलेंस को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये कुछ ऑप्शंस है जिसको आप अपने अकॉर्डिंगली देख लीजिए, जैसे भी आपको सेट करना है। और उसके बाद ये जो बैक का बटन देख रहे हैं सबसे ऊपर, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखेंगे पावर डायरेक्टर के अंदर ये वापस आ चुका है। अब आपने इस वीडियो को यहाँ से सिर्फ सिंपल क्लिक करना है जिससे ये सिलेक्ट हो जाएगा। डिज़ाइनर की ऑप्शन आ रही है यहाँ पे, उसके आगे ये जो एरो का बटन है इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है PIP designer, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये क्रोमा की आपको दिख रही है, इसके ऊपर आपने चेकबॉक्स पे टिक करना है और इस पेंसिल को यहाँ से क्लिक करने के बाद आपने अपने बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे मेरा यहाँ से बैकग्राउंड पूरा चेंज हो चुका है और उसके बाद आपने ओके के ऊपर क्लिक करना है। आप देखेंगे मेरा बैकग्राउंड तो चेंज हो गया पर यहाँ पे ब्लर नहीं आ रहा। तो जो आपके बैकग्राउंड की इमेज है उसको आपने यहाँ से क्लिक करना है और साइड में ऑप्शन आ रही होगी FX की, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ सर्च के ऊपर आपने ब्लर लिखना है, जैसे ऑलरेडी मैं लिख चुका हूँ। और इस ब्लर वाले इफेक्ट को आपने ड्रैग करके लाना है और आप नीचे लाके इसको छोड़ देंगे। यहाँ से आप देखेंगे वीडियो का जो बैकग्राउंड है वो आपका ब्लर भी हो चुका है और बिल्कुल चेंज हो चुका है। और इसके बाद अब इस फाइल को आपने कैसे सेव करना है मैं आपको वो बता देता हूँ। प्रोड्यूस यहाँ पे लिखा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से मैंने MP4 को सिलेक्ट करा है, आप चाहे तो किसी और वीडियो फॉर्मेट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आपने कौन सा रेजोल्यूशन रखना है आप यहाँ से देख सकते हैं और यहाँ से ये प्रोजेक्ट कहाँ पे सेव होगा आप वो पाथ दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप दे दिया और सेव के ऊपर क्लिक कर दिया और उसके बाद लिखा हुआ है स्टार्ट। जैसे ही आप स्टार्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका वीडियो बनने लग जाएगा। इस तरह से आप अपने बैकग्राउंड को चेंज करके उसे ब्लर कर सकते हैं।
ये चीज़ आपके एंड्रॉयड फ़ोन में भी हो सकती है, पर उसके लिए दूसरी एप्लीकेशन है। पर उसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा फ्रेंड्स, उस एप्लीकेशन को जब आप यूज़ करोगे उसमें आप अपने बैकग्राउंड को चेंज तो नहीं कर पाओगे, हाँ, पर उसे आप ब्लर ज़रूर कर सकते हो। अगर आप उस टॉपिक पे भी वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उस टॉपिक पे भी जल्दी वीडियो बना दूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं आपको ज़रूर मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Where are you now? Atlantis, under the sea. Where are you now?